हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं बॉलीवुड गपशप, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। तो चलिए शुरू करते हैं टीवी इंडस्ट्री और बॉलीवुड से जुड़ी चटपटी खबरों के साथ। अपनी लव लाइफ को लेकर अक्सर चर्चा में रहने वाली Sushmita Sen मिस यूनिवर्स रही। रोहमन शॉल से ब्रेकअप के बाद अब बिजनेसमैन lalit modi को डेट कर रही हैं। ललित कुमार मोदी ने हाल ही में अपने आधिकारिक सोशल मीडिया अकाउंट Twitter और Instagram पर यह ऐलान किया कि दोनों रिलेशनशिप में हैं। ललित के इस ऐलान के बाद सुष्मिता के फैंस को काफी तगड़ा झटका लगा है। बहरहाल सुष्मिता के साथ डेटिंग का ऐलान करते हुए lalit modi ने ढेर सारी अनसीन रोमांटिक तस्वीरें शेयर कर दी जो काफी वायरल हो रही हैं। इस बीच lalit modi ने कुछ ऐसा भी किया जो अक्सर कपल करते हैं। दरअसल मिस यूनिवर्स संग डेटिंग का अनाउंसमेंट करने के साथ ही lalit modi ने अपने Instagram की डीपी यानी कि डिस्प्ले पिक्चर बदल दी है। lalit modi ने इंस्टा डीपी पर अपनी और सुष्मिता की वेकेशन की फोटो लगाई है जिसमें दोनों काफी खुश नजर आ रहे हैं। हालांकि कुछ ऐसे भी लोग हैं जो इन दोनों पर धड़ल्ले से मीम्स बना रहे हैं। रीमेक इस शब्द से कुछ लोगों को आजकल जैसे चिढ़ हो गई है। ये बॉलीवुड वाले कुछ नया क्यों नहीं करते, ये सवाल अक्सर बहुत लोग पूछते हैं। लेकिन जब rajkumar rao जैसा कलाकार कोई रीमेक करेगा तो लगता है कि कुछ तो होगा जो राजकुमार ने इसके लिए हाँ की, क्योंकि rajkumar rao ने अपनी पहचान एक शानदार एक्टर की बना ली है और उनसे उम्मीद हर बार ज्यादा होती है। इस बार भी थी उम्मीद और पूरी भी हुई। कहानी जरा जान लीजिए। हिट द फर्स्ट केस 2020 में आई Telugu film hit the first case का रीमेक है। शैलेश कोलानू ने ओरिजिनल फिल्म डायरेक्ट की थी और ये उनकी पहली फिल्म थी। उन्होंने ही रीमेक को भी डायरेक्ट किया है। कहानी कुछ यूं है कि शहर से एक लड़की गायब हो जाती है। rajkumar rao हिट यानी कि होमिसाइड इंटरवेंशन टीम में काम करते हैं और उन पर जिम्मेदारी आती है उस लड़की को ढूंढने की। इस दौरान राजकुमार के साथ भी कुछ घटनाएं घटती हैं। कई लोगों पर शक जाता है, कभी किसी पर तो कभी किसी पर। एंड में पता चलता है कि सच आखिर क्या है। फिल्म एक्शन और थ्रिलर से भरपूर है और थ्रिल पैदा करने में कामयाब रहती है। आपको नहीं पता चलता कि अगले पल क्या होगा। अगर आपको ओरिजिनल फिल्म नहीं देखी है तो फिल्म आपको सीट से बांध कर रखती है। आपको लगता है कि अगर ध्यान भटका तो कुछ छूट जाएगा और यही इस फिल्म की खूबी है। फिल्म की शुरुआत थोड़ी अटपटी सी जरूर लगती है, लेकिन जल्द फिल्म मुद्दे पर आ जाती है और एंड तक आप बंधे रहते हैं। तो चलिए आप भी उठिए और चलकर देखिए ये हिट मूवी। महिला क्रिकेटर टीम बस से जा रही है, उन्हें टॉयलेट जाना है, रास्ता लंबा है। ऐसे में वो रास्ते में ही सड़क किनारे खेतों में टॉयलेट के लिए चली जाती हैं और सामने हाईवे पर लगे होर्डिंग पर पुरुष क्रिकेट टीम का विज्ञापन दिखाई देता है और आपको देश में महिला क्रिकेट का हाल समझ में आ जाता है।
ऐसा ही एक सीन आता है जब हारी हुई पुरुष क्रिकेट टीम के साथ फोटो खिंचाने के लिए लोग महिला क्रिकेट टीम के कप्तान को ही बोल देते हैं, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं होता कि ये महिला क्रिकेट टीम की कप्तान है। कहानी की बात कर लेते हैं। शाबाश मिट्ठू की कहानी है भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान रही मिताली राज की। कैसे वो डांसर से क्रिकेटर बनी, उनके सामने क्या क्या चुनौतियां आई, परिवार, समाज, क्रिकेट बोर्ड, सबका क्या रवैया रहा, कैसे महिला क्रिकेट टीम को सुविधाओं की कमी झेलनी पड़ी, ये सब शाबाश मिट्ठू में है। मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स यानी कि एमसीयू की हर सुपर हीरो फिल्म से लेकर टीवी शो या वेब सीरीज को लेकर दुनिया भर के दर्शकों में गजब का क्रेज रहता है। एमसीयू की हालिया वेब सीरीज मिस मार्वल को लेकर भी कुछ ऐसा ही देखने को मिलता है। शुरुआत से ही शो को लेकर बज़ बना हुआ है। वहीं फिनाले एपिसोड में कमला खान ने धुआंधार एक्शन के साथ अपने फैंस को सरप्राइज भी कर दिया। पहले ये जान लीजिए कि सीरीज में पाकिस्तानी कनाडाई एक्टर ईमान विल्लानी ने कमाला खान का किरदार निभाया है। कमाला खान इस कहानी की सुपर हीरो है, जिन्हें कॉस्मिक शक्तियों से भरे कड़े के जरिए सुपर पावर्स मिलती है। शो के फिनाले एपिसोड में उन्होंने अपने जबरदस्त एक्शन सीन से तो सभी को इम्प्रेस किया। इसी के साथ ही शो से उनकी एक तस्वीर वायरल हो रही है, जिसमें वो पाकिस्तानी ब्रांड रास्ता के जैकेट पहने हुए नजर आ रही हैं। आर्टवर्क डिजाइनर इंजर ने एपिसोड से इस झलक को शेयर करते हुए अपनी एक्साइटमेंट जाहिर की है और पाकिस्तान के कल्चर को इस तरह सीरीज से रिप्रेजेंट करने को लेकर अपनी खुशी जाहिर की है। बता दें कि इससे पहले बॉलीवुड अभिनेता अनिल कपूर ने अपनी हालिया रिलीज फिल्म जुग जुग जियो में पाकिस्तानी डिजाइनर रास्ता से एक जैकेट पहनी थी। TV reality show Bigg Boss 13 के मोस्ट पॉपुलर कंटेस्टेंट रहे आसिम रियाज का जन्मदिन अभी हाल ही में था। वो अपने जन्मदिन मनाने तुर्की पहुंचे थे। उनके साथ उनके लेडी लव himanshi khurana भी हैं। सोशल मीडिया पर इस हॉट कपल की फोटो और वीडियोस काफी सुर्खियां बटोर रही हैं। आसिफ ने अपना जन्मदिन तुर्की में मनाया, जिसकी झलकियां सोशल मीडिया पर वायरल हैं। साथ में हिमांशी है, जिन्होंने इंस्टा रील और स्टोरी शेयर की। दोनों कपल काफी खुश नजर आ रहे हैं। आसिम जन्मदिन का केक काटते खिलखिलाते दिख रहे हैं और बैकग्राउंड में बर्थडे सॉन्ग बज रहा है। कार्यक्रम स्थल पर मौजूदा भीड़ भी अभिनेता के लिए हैप्पी बर्थडे सॉन्ग गाती हुई नजर आ रही है। आसिम ने इस मौके पर ओवरसाइज ब्लू टी शर्ट पहनी है, ब्लैक ट्राउजर के साथ लुक को कंप्लीट किया। स्नीकर के साथ उन्होंने अपने लुक को कैजुअल रखा है। आसिम ने Instagram पर अपने इस्तांबुल ट्रिप की फोटोज भी शेयर की हैं। तो ऐसी मजेदार और चटपटी बॉलीवुड और टीवी इंडस्ट्री से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए बॉलीवुड गपशप और बने रहिए News World India के साथ।